नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर स्टॉक। तो दोस्तों, Yes Bank एक ऐसा शेयर है जिसमें लंबे समय से निवेशक तेजी का इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में शेयर में हल्की सी हलचल भी निवेशकों को खुश कर देती है। बता दें कि Yes Bank के शेयर पिछले एक महीने में नौ पॉइंट तीन एक परसेंट चढ़ चुके हैं। मंगलवार को Yes Bank के शेयर एक पॉइंट एक दो परसेंट चढ़कर तेरह पॉइंट पाँच ज़ीरो रुपये पर बंद हुए हैं। और पिछले कुछ दिनों में ऐसी कई खबरें आई हैं जिससे Yes Bank के निवेशकों को ये उम्मीद जगी है कि वो इस शेयर से प्रॉफिट बनाकर निकल सकते हैं। दोस्तों, एक दिन पहले ये खबर आई थी कि Yes Bank एक अरब डॉलर की फंडिंग जुटाने के अंतिम चरण में है और Yes Bank की funding private equity firm Carlyle और एडवर्ड इंटरनेशनल से जुटा रहा है और फिलहाल इनके बीच अंतिम चरण की बातचीत चल रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस फंडिंग के बदले ये दोनों private equity firm Yes Bank में दस परसेंट हिस्सेदारी लेने की तैयारी कर रहे हैं। ये भी माना जा रहा है कि इस निवेश के तहत कार्लाइल और एडवेंट Yes Bank के बोर्ड में एक एक सीट चाहते हैं और Yes Bank ने इन नियुक्तियों की जगह बनाने के लिए अपने आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में भी बदलाव कर दिया है। दोस्तों, Yes Bank की फंडिंग ऐसे समय में जुटा रहा है जब हाल ही में उसने एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी यानी कि ए आर सी बनाने की डील पूरी की है, जिसके तहत वो अपने बैड लोन को इस ए आर सी में ट्रांसफर कर देगा। बैंक ने बताया कि प्रस्तावित ए आर सी की मेजोरिटी स्टेक खरीदने की बोली जेसी फ्लावर ए आर सी ने जीती है और इस ए आर सी में Yes Bank की बीस परसेंट हिस्सेदारी होगी और इसके लिए उसे आर बी आई से मंजूरी मिल गई है। बता दें कि Yes Bank करीब अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए अपने बैड लोन को ए आर सी में ट्रांसफर करेगा। और एक अच्छी बात यह है कि अगले कुछ दिन में Yes Bank के शेयरों का लॉक इन पीरियड खत्म हो जाएगा। हालांकि अभी तक Yes Bank ने अभी Yes Bank में अपनी हिस्सेदारी बेचने का फैसला नहीं किया है। इस साल S B I Yes Bank में हिस्सेदारी नहीं बेचेगा। बता दें कि Yes Bank में एस बी आई की छब्बीस परसेंट हिस्सेदारी है और देश के सबसे बड़े बैंक एस बी आई को इस फाइनेंशियल ईयर में यानी कि बाईस तेईस के बाद Yes Bank में अपनी हिस्सेदारी बेचने की इजाज़त है। दोस्तों, शेयर बाजार में उतार चढ़ाव को देखते हुए उम्मीद है कि S B I Yes Bank में अपनी हिस्सेदारी बेचने के बारे में इस साल फैसला नहीं लेगा। तो दोस्तों, कुछ इन इन खबरों की वजह से हमें Yes Bank के शेयर में काफ़ी ज़्यादा बढ़त देखने को मिल रही है। दोस्तों, काफ़ी अच्छी खबर निकल कर आ रही है Yes Bank को लेकर और आगे आने वाले दिनों में हमें Yes Bank के शेयर में बढ़त देखने को मिलने वाला है। हालांकि आप कमेंट करके बताइए कि आपने Yes Bank का शेयर कितने क्वांटिटी में बाय करके रखा हुआ है। तो दोस्तों, ये तो कुछ अपडेट Yes Bank को लेकर। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।